नमस्कार सभी को, मैं anil beniwal Ours Education के इस प्लेटफॉर्म पर आप सभी का स्वागत करता हूं। hssc का आपका पेपर हुआ था चौदह दो हज़ार उन्नीस, एडवर्टाइजमेंट नंबर चौदह दो हज़ार उन्नीस, और इसी की आपकी कैटेगरी नंबर कौन सी, तो कैटेगरी नंबर नौ का आपका पेपर हुआ था, असिस्टेंट मैनेजर का पेपर था, H S I I D C के अंडर आपका ये पेपर था, और ये पेपर हमारे साथ शेयर किया है अक्षिल भाई ने, तो उनका बहुत बहुत धन्यवाद। शुरू कर लेते हैं। पहला क्वेश्चन आपके सामने, निम्न में से दर्पण प्रतिबिंब हमें बताना है, मिरर इमेज जो वो क्या हो जाएगी, इफेक्टिव की हमें बतानी है। तो इफेक्टिव की आप देखोगे तो बिल्कुल इसका right answer option number B बन जाएगा, इसको आप देख के कर सकते हो। वैसे भी आप देखोगे, ये देखो इसका ई सीधा, ये सीधा, ये दो दो वैसे कट गए। इसके अलावा देखो ई डबल एफ यहाँ पे आना चाहिए, तो यहाँ पे ये अलग ही है, तो ये भी कट जाएगा। हरियाणा में सर्वाधिक वर्षा जो है किस जिले में होती है, तो अब सभी को पता है सबसे ज्यादा वर्षा अंबाला के अंदर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए जो इसका वो राइट आंसर है। अंबाला में जो सबसे ज्यादा बारिश होती है, अगर एवरेज बारिश पूछ ले तब भी आपका कहाँ पे अंबाला में सबसे ज्यादा, अगर पूछ ले सबसे कम कहाँ पे होती है कम, तो वो कहाँ पे सिरसा में जो आपकी सबसे कम बारिश जो है वो आपकी होती है। अंबाला में देखें तो आपकी बारिश कितनी, तो लगभग आपकी 120 सेंटीमीटर के अराउंड जो है यहाँ पे बारिश हम कह सकते हैं अंबाला में सबसे ज्यादा, हरियाणा में सबसे कम सिरसा के अंदर। यमुनानगर की बात करें तो यमुनानगर में आपका पड़ता है कौन सा, छछरौली। आपने छछरौली का किला भी पढ़ा होगा, वो भी यमुनानगर में है। छछरौली जो है आपका, छछरौली देखो, छछरौली जो है आपका, इसमें क्या है आपकी सबसे ज्यादा बारिश होती है, और इसीलिए छछरौली को क्या बोला जाता है, हरियाणा का चेरापूंजी। हरियाणा का चेरापूंजी जो बोला जाता है स्टेट के अंदर हम कह सकते हैं एक स्पेसिफिक एरिया के अंदर सबसे ज्यादा बारिश छछरौली के अंदर, और अगर ओवरऑल बात करें एवरेज सबसे ज्यादा अंबाला के अंदर, सबसे कम सिरसा के अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन, लोग का क्वेश्चन ये दिया गया, y is equal to log something something, option number A इसका राइट आंसर। और is a unique address that can be use to uniquely identify each node in a network. कौन सा नेटवर्क, तो आपका option number C IP address जो है वो इसका राइट आंसर रहेगा। ऑप्शन नंबर कौन सा, क्वेश्चन नंबर फोर का, option number three right answer. IP का मतलब आपका इंटरनेट प्रोटोकॉल, ये भी आप नोट कर सकते हैं, इंटरनेट प्रोटोकॉल, तो ये आप नोट कर सकते हैं, ये भी एग्जाम में पूछा जाता है। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो है वो रहेगा, क्यों, क्योंकि अभी जो आपके hssc ने एग्जाम लिए थे पच्चीस, छब्बीस और सत्ताईस दिसंबर को काफी सारे एग्जाम हुए थे, और आधे तो हम कर चुके हैं, आधे हम धीरे धीरे कवर भी करेंगे यहाँ पे। देखिए ये आपका क्वेश्चन दो से तीन बार पूछ लिया गया अभी तीन दिन के एग्जाम के अंदर। Haryana roadways engineering corporation H R E C, पहली बात तो फुल फॉर्म इसकी नोट कर सकते हैं। दूसरा आपकी इसकी स्थापना जब वो कब होती है, तो इसकी स्थापना होती है नवंबर नाइनटीन एटी सेवन के अंदर, नवंबर नाइनटीन एटी सेवन के अंदर। ऑप्शन नंबर ए इसका वो राइट आंसर रहेगा पांचवें क्वेश्चन का। और इसका आपका हेडक्वार्टर कहाँ पे है, तो हेडक्वार्टर भी पूछा गया था कहाँ पे, गुरुग्राम के अंदर इसका हेडक्वार्टर जो है वो रहेगा, तो ये ध्यान रख लेना। ऑप्शन नंबर ए इसका वो राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है, कौन सा दिया गया, छठा, मानव नेत्र इसके डैश पर वस्तु का प्रतिबिंब बनाता है, यानी ह्यूमन आई के अंदर जो आपकी इमेज जो बनती है, जिस ऑब्जेक्ट को देखते हैं उसकी इमेज कहां पर जाकर बनती है, तो वो बनती है आपकी रेटिना के अंदर। ऑप्शन नंबर सी जो इसका वो राइट आंसर है, रेटिना के ऊपर जो आपकी इमेज बनती है। अब दूसरा एक क्वेश्चन और यहां से आप नोट कर सकते हैं, जो आपका आंखों का कलर होता है ब्राउन होता है, ब्लू होता है, ब्लैक होता है, किसकी वजह से होता है? वो आपके होता है आयरिस की वजह से। तो आयरिस का कलर जो होता है वो हमारी आंख का कलर हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, भूकंप के समय पृथ्वी के दोलन को मापने का यंत्र, भूकंप को मापने का इंस्ट्रूमेंट हमारा कौन सा होता है? सिस्मोग्राफ होता है। ऑप्शन नंबर डी जिसका वो राइट आंसर रहेगा। और इसके बाद डी हो गया, ठीक है। इसके बाद देखिए आपको समरूपता बता, एफ इज इक्वल एफ का रेशियो छत्तीस है। अब देखो एफ कितने पे आता है? छह पे, छह का स्क्वायर छत्तीस, आई कितने पे आता है? नौ पे, नौ का स्क्वायर इक्यासी। कौन सा? ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे। पानीपत तापीय विद्युत केंद्र, पानीपत जो आपका थर्मल पावर स्टेशन जो है इसकी स्थापना यहाँ पे पूछी गई है कब हुई, तो आप ये ध्यान रख सकते हैं। पानीपत सबसे पहले है कहाँ पे? पानीपत के आसन गांव में ये हो जाएगा, पानीपत के आसन में। और इसकी स्थापना कब होती है? तो नवंबर, एक नवंबर आपका 1979 के अंदर, 1979। ऑप्शन नंबर सी जो इसका वो राइट आंसर। अभी हमने पढ़ा जो आपका कौन सा था, जो हरियाणा रोडवेज वाला जो आपका था, कौन सा था, देखो इसको, Haryana H R E C, Haryana roadways engineering corporation, इसकी हुई नवंबर 1987 के अंदर। और इसकी आपकी कब हुई? तो पानीपत की इसकी आपकी नवंबर 1979 के अंदर। तो दोनों ध्यान रख लेना, ऑप्शन नंबर सी जो इसका वो राइट आंसर रहेगा। और इसकी पावर, इसकी क्षमता की अगर हम बात करें तो क्षमता इसकी कितनी हो जाएगी? तेरह सौ सतासठ, तेरह सौ सतासठ आपकी मेगावाट इसकी आपकी क्षमता हो जाएगी। तो ये ध्यान रख सकते हैं। और इसका दूसरा नाम भी आप ध्यान रख सकते हैं, वो क्या हो जाएगा? Tau Devilal thermal power station, Tau Devilal, Tau Devilal thermal power station जो है वो इसका नाम हो जाएगा थर्मल पावर स्टेशन। तो ये नाम हो जाएगा पानीपत थर्मल पावर स्टेशन का। ऑप्शन नंबर सी 1979 इसका राइट आंसर। नेक्स्ट देखिए, एक दो से गुजरने वाली रेखा y is equal to three x minus one है, तो समांतर रेखा का समीकरण, हमें समांतर रेखा का समीकरण बताना है। समीकरण का बिल्कुल डायरेक्ट फॉर्मूला जो है वो रहेगा। सबसे पहले देखो इसको क्या, y is equal to आपका y is equal to m x plus c आपका फॉर्मूला होता है। इसमें हम m जो है वो स्लोप निकालेंगे, कितना है? तीन है इसके अंदर। और वैसे आपका m का आपका फॉर्मूला क्या होता है, वाई टू माइनस में वाई वन बटे में एक्स टू माइनस में एक्स वन, ये होता है। अब ये हमारे पास है कितना है, आपके सामने तीन है, जो दीर्घ है हमारे पास अभी हमने निकाला तीन। और उसके बाद देखो x2 की वैल्यू हमारे पास कितनी है, तो यहाँ पे एक और दो दे रखा है, यानी कि एक बार x घटा दो इसमें से, कौन सा घटाओगे, x एक है वो हम इसमें से घटा देंगे, यानी कि ये क्या हो जाएगा, यहाँ पे हम कर देंगे इसको वन, यानी कि इसमें से हम घटा देंगे वन। y हमारा कौन सा है, तो y आप देखोगे ये दो है, तो ये दो घटा दो, यानी कि आपका कितना हो जाएगा y माइनस में two is equal to three into में ये उधर आ जाके मल्टीप्लाई में हो जाएगा x माइनस में वन। तो कौन सा right answer, option number D दसवें क्वेश्चन का। भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद आपका जीवन और व्यक्तित्व स्वतंत्रता को सुरक्षा देता है, तो ये आपके स्वतंत्रता के अधिकार जो उसके अंतर्गत आ जाएगा। और कौन सा आर्टिकल, आर्टिकल आपका 21, ऑप्शन नंबर सी जो इसका वो राइट आंसर है। और इसके अलावा सत्रह आप सभी को पता है किससे जुड़ा हुआ है, अनटचेबिलिटी, अनटचेबिलिटी से जुड़ा हुआ है आपका, यानी अस्पृश्यता से जो आपका जुड़ा हुआ कौन सा हो जाएगा, अस्पृश्यता से, वो आपका आर्टिकल सत्रह। मोस्ट इंपोर्टेंट, लगभग आपके एग्जाम में ये क्वेश्चन आपको देखने को मिलेगा।
और आपका अनुच्छेद चौदह जो है वो आपका किसका, तो आपका समानता का अधिकार के अंदर पहला आपका आर्टिकल चौदह जो है वो रहेगा, जिसमें विधि के समक्ष आपके समान बताए गए हैं, या हम कह सकते हैं कानून के समक्ष जो है वो समान रहेंगे। मानव रचना अंतर्राष्ट्रीय विश्वविद्यालय इंटरनेशनल यूनिवर्सिटी जो है ये आपको पहले किस नाम से इसको जाना जाता था, तो इसको जाना जाता था आपका career institute of technique technology and management, option number D. Manav Rachna international university was earlier called, इसको पहले किस नाम से जाना जाता था। अब देखो ये क्वेश्चन हम कह सकते हैं कुछ एक नए क्वेश्चन यहाँ पे आपको देखने को मिले हैं, अभी hssc ने पूछे हैं, तो ये क्वेश्चन आपको आने वाले एग्जाम्स में जरूर देखने को मिलेंगे। अब इसके अंदर देखिए इसका पहले नाम क्या था, career institute of technology and management जो इसका नाम था, जो कि उन्नीस सौ सत्तानवे से लेकर दो हज़ार बारह तक, और उसके बाद इसका नाम जो है मानव रचना इंटरनेशनल यूनिवर्सिटी जो है वो कर दिया गया। तो ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर। नेक्स्ट देखिए ये आपका कौन सा राष्ट्रीय तकनीकी संस्थान एनआईटी, एनआईटी ये आपका कहाँ पे है, तो कुरुक्षेत्र के अंदर है, उन्नीस सौ तिरसठ के अंदर एनआईटी की स्थापना होती है। और ये लिंगाया यूनिवर्सिटी जो है इसका आपका कहाँ पे, तो जनवरी दो हज़ार नौ के अंदर इसकी स्थापना होती है, प्राइवेट डीम्ड यूनिवर्सिटी है, और इसका आपका कहाँ पे, फरीदाबाद के अंदर जो है ये रहेगी, फरीदाबाद में। तो ये बस ध्यान रख लेना। स्पेक्ट्रम के रंगों का क्रम स्पेक्ट्राक्षर जो है, यानी आपको ये बताना है यहाँ पे आपके जो सात कलर जो होते हैं वो किस आपके आ, कौन पहले आता है, आपके जो क्रम जो है वो बताना है। तो यहाँ पे देखिए हम क्या विबग्योर से आप याद रख सकते हो, जब भी आपको विब जी वाई ओ आर विबग्योर से याद रख लेना, जिसमें आपका रेड हो जाएगा, ऑरेंज हो जाएगा, येलो, ग्रीन, ब्लू और आपका इंडिगो और आपका वायलेट, तो आपके ये सात हो जाएंगे। तो V I B G Y O R option number C इसका वो राइट आंसर। पुस्तक आईने अकबरी जो ये किसके द्वारा लिखी गई, तो ये लिखी गई अबुल फजल के द्वारा। ऑप्शन नंबर कौन सा, बी जो इसका वो राइट आंसर है। अबुल फजल आपका कौन था, तो आप सभी को पता है अकबर के जो नौ रत्न थे उसमें से एक कौन था, अबुल फजल था। और उसमें से दूसरा कौन था, एक अबुल अबुल फैजी भी जो है वो अबुल फजल का भाई था, ये भी इसके नौ रत्न में से आता था। और राजा टोडरमल कौन था, फाइनेंस मिनिस्टर जो है वो था, फाइनेंस मिनिस्टर जो अकबर का कौन था, यानी वित्त मंत्री कौन था, तो वो टोडरमल था, तो ये भी ध्यान रख लेना। अब देखिए अबुल फजल नौ रत्नों में से एक था, इसने लिखी आईने अकबरी, और इसने क्या लिखा, अकबरनामा भी लिखा। हमने पढ़ा होगा पहले भी अकबरनामा, और अकबरनामा जो है ये पढ़ा था। अकबरनामा जो है इसको तीन भागों में डिवाइड किया गया, और उसका तीसरा भाग आईने अकबरी जो कि अबुल फजल के द्वारा किस भाषा में, फारसी भाषा के अंदर, फारसी भाषा में आईने अकबरी जो है वो लिखी गई। ऑप्शन नंबर बी जो इसका वो राइट आंसर हो जाएगा। अब देखो गुलबदन बेगम जो है ये कौन है, इसने कौन सी लिखी, तो इसने लिखी हुमायूं नामा। हुमायूं नामा जो अकबर का जो अब्बू जो है, अकबर का फादर कौन, हुमायूं, और हुमायूं नामा जो है वो किसने लिखी, गुलबदन बेगम ने। तो ये ध्यान रख लेना। चौदह का right answer Abul Fazl, option number B. वह शब्द ज्ञात करना है जो अक्षरों से नहीं बनाया जा सकता, करे लोग इसका कौन सा राइट आंसर आ जाएगा, एन ओ I S E, तो इसमें एस है, इसके अंदर एस नहीं है, तो ऑप्शन नंबर सी जो है पंद्रह का वो राइट आंसर रहेगा। पंद्रह का एस है इसके अंदर, तो एक शब्दों से बनाया न जा सके, एस तो है इसके अंदर, तो और कौन सा हो जाएगा इसके अंदर अगर हम देखेंगे तो वाई, वाई नहीं है, तो इसके अंदर ऑप्शन नंबर ए जो है वो इसका राइट आंसर। किस वर्ष जो है ब्रिटिश ने हरियाणा का विलेज जो है वो पंजाब में कर दिया? तो आप सभी को पता है हरियाणा जो है सबसे पहले 1803 के अंदर सूर्यअंजन की जो संधि होती है उसके तहत हरियाणा को अंग्रेजों को सौंप दिया जाता है और उसके बाद आते आते 1809-10 के आसपास हरियाणा पूरे तरीके से अंग्रेजों के अधीन जो है वो हो जाता है 1809-10 के आसपास। अब उसके बाद हरियाणा को जो आपका किस में मिला दिया जाता है, तो 1832 के अंदर हरियाणा को उत्तर उत्तर पश्चिमी प्रांत के अंदर जो वो मिला दिया जाता है, उत्तर पश्चिमी प्रांत में 1832 के अंदर उत्तर पश्चिमी प्रांत जो आज का उत्तर प्रदेश जो है वो आपका हिस्सा था, उसके अंतर्गत इसको मिला दिया गया। अब उसके बाद आती है अठारह सौ सत्तावन की क्रांति, और आप सभी को पता है मेरठ से अठारह सौ सत्तावन की क्रांति की शुरुआत होती है और उसी में हरियाणा जो है बढ़ चढ़ के इसमें भाग लेता है। और इधर पंजाब जो था ना, पंजाब ये कह सकते हैं अंग्रेजों के अंडर था, लगभग जितने भी लोग थे वो अंग्रेजों के गुलाम थे। तो इसीलिए जो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति होने के बाद अगले ही साल क्या कर दिया गया, अठारह सौ अट्ठावन के अंतर्गत हरियाणा को पंजाब में मिला दिया गया, ताकि इन फ्यूचर इस तरह के कोई विद्रोह जो है वो देखने को ना मिले। ऑप्शन नंबर ए जो इसका यहाँ पे वो राइट आंसर। नादिर शाह ने भारत पर आक्रमण कब किया? तो आपका सत्रह सौ उनतालीस का जो करनाल का युद्ध था वो आपका नादिर शाह ने भारत पर आक्रमण किया था मोहम्मद शाह रंगीला के साथ। ऑप्शन नंबर डी जो इसका वो राइट आंसर सत्रहवें क्वेश्चन का। छोटी आंत की भीतरी परत में कई उंगलियों जैसे प्रोजेक्शन होते हैं, उन्हें क्या बोला जाता है? देखिए छोटी आंत के अंदर इस तरह से आपके छोटी उंगलियों की तरह कुछ एक हिस्सा होता है, और ये किस लिए होता है? ताकि जो आपका सरफेस एरिया जो बढ़ जाए, यानी अगर इस तरह से आपके सामने कुछ है, अगर हम इसको लंबा करेंगे तो ये काफी ज्यादा लंबा हो जाएगा, यानी कि जो आपका सरफेस एरिया जो है वो बढ़ाने के लिए आपका विली जो है आपका वो बना होता है। ऑप्शन नंबर बी जो है वो इसका राइट आंसर रहेगा। Haryana environment and pollution code, ये देखो ये नए क्वेश्चन आपको यहाँ पे देखने को मिलेंगे, इनको जरूर नोट कर लेना। Haryana environment and pollution code current affair का क्वेश्चन है आपका, और ये आपका सितंबर महीने की current affairs है। तो Haryana environment and pollution code जो है ये नामक पुस्तक का संकलन किसके द्वारा किया गया, किसके द्वारा कंपाइल किया गया? Dhira Khandelwal. Option number B जो इसका वो राइट आंसर उन्नीसवें क्वेश्चन का। और ये इसको लॉन्च किसने किया? तो launch by Manohar Lal Khattar, launch by Manohar Lal Khattar जो है आपके हो जाएंगे मनोहर लाल खट्टर, ठीक है। अब उसके अलावा नेक्स्ट देखें तो आपकी जनवरी के अंदर इन्होंने और पुस्तक जो वो लॉन्च की थी, कौन सी? एक आपकी मेघ मेखला और एक आपकी जो रेशमी के नाम से कुछ थी, दो पोइट्री थी, वो भी धीरा खंडेलवाल ने जो है ये आपकी जारी की थी, तो ये भी ध्यान रख लेना। जनवरी 2021 की बात है और ये आपकी सितंबर की बात है। Haryana environment and pollution code Dhira Khandelwal. एक एमबी जो है वो आपकी किसके बराबर होती है? तो आप सभी को पता है सबसे छोटी आपकी कौन सी, 1024 आपकी बाइट जो किसके बराबर, तो आपकी एक केबी के बराबर ये होती है, एक केबी के। और उसके बाद 1024 केबी किसके बराबर होती है? तो ये एक केबी एक एमबी के बराबर होती है, और 1024 एमबी किसके, जीबी के बराबर होती है। ये तो नॉर्मल सी चीजें पता ही होगा। नेक्स्ट देखो, ये आपका अपने काम का नहीं है, इसी पेपर से जुड़ा हुआ है। हृदय से हृदय विज्ञान यानी कार्डियोलॉजी किससे जुड़ा हुआ है? हार्ट से। तो हमें बोटनी का बताना है, तो बोटनी आपका किससे जुड़ा हुआ हो जाएगा? प्लांट से हो जाएगा। तो कौन सा ऑप्शन नंबर बी जो इसका वो राइट आंसर है। स्किन देखो, स्किन कहाँ गया, ये रहा स्किन। स्किन देखो, स्किन की आपकी स्टडी को क्या बोलते हैं? डर्मेटोलॉजी बोलते हैं। डर्मेटोलॉजी जो है वो बोलते हैं किसकी? स्किन की स्टडी को। बोन की स्टडी को ओस्टियोलॉजी, ओस्टियोलॉजी जो वो किसकी? बोन की स्टडी को जो है वो बोलते हैं। एनिमल की क्या बोलते हैं? कमेंट ही कर देना। नेक्स्ट देखिए, काबुली बाग मस्जिद जो है ये आपके हिंदुस्तान के, आपका जो 1526 का पानीपत का पहला युद्ध हुआ था, इस जीत की खुशी में हरियाणा में आपकी जो है पहली, हरियाणा में कह सकते हैं भारत में आपकी पहली जो मुगल इमारत बनाई गई थी वो थी काबुली बाग मस्जिद। पानीपत के अंदर है, बाबर ने बनवाई थी, ऑप्शन नंबर बी, अपनी पत्नी की याद में। एक्स के किस मान के लिए लोग चार बेस चार एक्स और ये दीर्घ is equal to छह, इसका राइट आंसर आ जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे। बाकी लोग के क्वेश्चन अलग से छोटे छोटे ट्रिक के हिसाब से क्वेश्चन करेंगे। नेक्स्ट देखिए, और बाकी डरने वाली कोई बात नहीं है, अपने ग्राम सचिव पटवारी में इस तरह के क्वेश्चन आपको नहीं देखने को मिलेंगे। तो देखिए, is a malware that incur आपका अनएक्सपेक्टेड और damaging behaviour on an infected. एक मेलवेयर है जो संक्रमित कंप्यूटर सिस्टम और अप्रत्याशित या हानिकारक व्यवहार करता है। तो इसका आपका राइट आंसर कौन सा? वर्म जो है ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा यहाँ पे। सैंड पाइपर टूरिस्ट कॉम्प्लेक्स, नया क्वेश्चन आपके सामने फिर से हरियाणा का देखने को मिला। तो आपका सैंड पाइपर जो आपका पर्यटक कॉम्प्लेक्स जो है ये आपका कहाँ पे हो जाएगा? तो ये हो जाएगा रेवाड़ी के अंदर, पीतल नगरी रेवाड़ी के अंदर, ऑप्शन नंबर बी जो इसका वो राइट आंसर रहेगा। रेवाड़ी का आप सभी को पता है सबसे पुराना रेलवे स्टेशन कौन सा? रेवाड़ी का। सबसे बड़ा रेलवे स्टेशन कौन सा हरियाणा का? रेवाड़ी का। आठ प्लेटफॉर्म इसके अंदर रहेंगे। ऑप्शन नंबर बी, एक एम्पियर विद्युत धारा जो है किसके बराबर रहेगी? तो ये किसके बराबर है? तो एक कुलाम्ब, एक कुलाम्ब जो है आपका फ्लोइंग इन वन सेकंड, एक कुलाम्ब एक सेकंड के अंदर, option number B twenty seven question का। कृष्णा नदी जो इसका उद्गम स्थल पूछा गया, तो कृष्णा नदी जो इसका उद्गम स्थल महाबलेश्वर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे महाबलेश्वर। और कृष्णा नदी के ऊपर आपके डैम जो है, आपके बांध जो है कौन कौन से है, तो वो दो तीन एक ध्यान रख लेना। एक तो आपका नागार्जुन जो है, नागार्जुन बांध किसके ऊपर हो जाएगा? तो नागार्जुन डैम कृष्णा नदी के ऊपर हो जाएगा। दूसरा आपका कौन सा, एक अलमाटी के बारे में हमने पढ़ा था, अलमाटी डैम किसके ऊपर है? तो वो कृष्णा नदी के ऊपर। भीमा डैम अगर पूछ ले भीमा, तो वो भी आपका कृष्णा नदी के ऊपर रहेगा। कौन से हार्मोन जो है यौवन के समय लड़कों में दिखने वाले बदलाव को जो है वो आपके लाते हैं? तो कौन से टेस्टोस्टेरोन जो है वो हो जाएंगे, ऑप्शन नंबर सी जो इसका वो राइट आंसर रहेगा। और गर्ल्स की बात करें तो आपका कौन सा एस्ट्रोजन जो है वो हो जाएंगे। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट श्रृंखला आपसे बताई गई है दो एक, एक बटा दो, एक बटा चार, कौन सा एक बटा आठ आ जाएगा, बिल्कुल दो से भाग किया गया है हर बार। नेक्स्ट आपके सामने कौन सा, ये तो इस पेपर का है। देखिए, which of the following unique bar coding software, हाँ ये हरियाणा का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन current affairs का, हमने current affairs की क्लास में भी किया था कि निम्न में से कौन सा एक अद्वितीय बार कोडिंग सॉफ्टवेयर Haryana police के द्वारा फोरेंसिक रिपोर्ट को टेम्पर प्रूफ बनाने के लिए जो आपका इस्तेमाल किया जाता है। अब देखो वैसे तो पुलिस डिपार्टमेंट का क्वेश्चन है, लेकिन है हरियाणा current affairs का, तो इन पेपरों में पूछा गया। तो कौन सा ट्रैकिया जो है वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, नोट कर सकते हैं इसको, ट्रैकिया ऑप्शन नंबर सी।
एशिया का सबसे बड़ा दुर्लभ और संकट संकटापन्न प्रजातियों को समर्पित उद्यान, ये आपका दोबारा से रिपीट में क्वेश्चन हमने पढ़ा होगा, कौन सा? कैक्टस गार्डन जो है वो रहेगा option number D. Cactus garden दुनिया का सबसे बड़ा दुर्लभ और आपका जो, जो खत्म होने वाली प्रजाति जो है उनको समर्पित है, और लगभग हम कह सकते हैं इसके अंदर कितनी 3500 प्लस प्रजाति जो है इसके अंदर रहेगी। और इसके साथ ही कैक्टस गार्डन हो गया, कहाँ पे है? पंचकुला के अंदर सेक्टर 5 के अंदर आपका जो है लगभग 7 एकड़ के अंदर ये फैला हुआ है, और इसकी स्थापना कब? 1987 के अंदर। निम्न में से कौन सा पाइथन में असाइनमेंट जो है ऑपरेटर नहीं है, तो कौन सा ऑप्शन नंबर ए बन जाएगा 34 का, और 35 जो है वो काम का नहीं है। 36 देखिए, हरियाणा राज्य ललित कला संस्थान, नया क्वेश्चन आपके सामने कि Haryana state institute of fine art जो है ये आपका कहाँ पे रहेगा, तो ये रहेगा आपका रोहतक के अंदर, रोहतक में ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे, और इसकी स्थापना कब? 2011 के अंदर होती है, तो ये ध्यान रख लेना। और इसके बाद देखिए नेक्स्ट आपके सामने मानेसर, आप सभी को पता है कहाँ पे, गुरुग्राम के अंदर पड़ता है, मुरथल सोनीपत के अंदर, कुंडली आपका सोनीपत के अंदर। मौजूदा आपके सामने मौजूदा भौतिक परिवेश पर कंप्यूटर द्वारा उत्पन्न प्रत्याक्षिक जानकारी का सुपर इम्पोजिशन डैश कहलाता है, तो ये आपका क्या कहलाता है, इसका राइट आंसर आपका जो है वो रहेगा ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे। बाकी कंप्यूटर के क्वेश्चन सारे के सारे ऑफिशियल आंसर की आने के बाद दोबारा से करेंगे क्वेश्चन। डैश को सेट पश्च और अगर भवन की रेखा, ये तो अपने काम का नहीं क्वेश्चन। नेक्स्ट देखिए, भाई बहन से संबंधित है, उसी प्रकार पुत्र किससे है, तो पुत्री हो जाएगा बिल्कुल। हरियाणा की इस नदी को प्राचीन काल में अरुणा कहा जाता है। अब जि, जिस जिन बच्चों ने पहले की क्लास देखी है, जिन भाई बहन ने पहले की क्लास देखी है, तो वो एक बार ये बता दे कि इनमें जितने भी क्वेश्चन आ रहे हैं उनमें हमने कितने क्वेश्चन कर रखे हैं, क्योंकि ये आपके लगभग हम कह सकते हैं HSSC सेम पैटर्न पे क्वेश्चन जो है पूछती है। जब भी मारकंडा नदी की बात आती है, मारकंडा की हम एक करते हैं कौन सी, मारकंडा, मारकंडा की बात आती है, हमने इसको पढ़ा था कि इसका पुराना नाम क्या है, अरुणा है। और ये कहाँ पे, कुरुक्षेत्र की सनीसा झील में जाकर ये मिलती है, कुरुक्षेत्र की सनीसा झील में जाकर ये मिलती है। और इसकी आपकी सहायक नदी कौन सी है, तो रण है, बेकना है, नकटी है, रण है, बेकना है, नकटी है। ये किसकी सहायक नदी हो जाएगी, मारकंडा नदी की जो है वो सहायक नदी हो जाएगी। हरियाणा में कहां से प्रवेश करती है, अंबाला से प्रवेश करती है, कौन सा ऑप्शन नंबर डी जो इसका वो राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट देखिए, एक एक किस वास्तविक मान के लिए हमें यह बताना है, तो इसका आपका राइट आंसर कौन सा रहेगा, जिनका पेपर था वो मैच कर लें, ऑप्शन नंबर डी। हड़प्पाई लोग जब वो आपके किसके बारे में नहीं जानते थे, किसके बारे में नहीं जानते थे, तो वो आयरन के बारे में, लोहे के बारे में उनको ज्ञान नहीं था। ऑप्शन नंबर सी जो है फोर्टी टू का वो राइट आंसर। हरियाणा के अधिकतम कृषि क्षेत्र पर कौन सी खरीफ फसल जो है वो रहेगी, तो खरीफ की फसल आपकी कौन सी, तो जो आपकी लगभग अक्टूबर नवंबर के आसपास इसको काटी जाती है, जुलाई अगस्त के आसपास जो है आपकी बोई जाती है। तो इसके अंतर्गत हम खरीफ फसल आपकी कौन सी, तो वैसे आप देखोगे धान जो है वो आपकी खरीफ की फसल है और मक्का जो है वो आपकी खरीफ की फसल है, लेकिन गेहूं जो है वो क्या है, रबी की फसल है। अब यहाँ पे देखो इसने क्या पूछा क्वेश्चन के अंदर, क्वेश्चन क्या होगा, देखो इसने क्या पूछा यहाँ पे क्वेश्चन के अंदर कि हरियाणा के अधिकतम यानी मैक्सिमम एरिया किसका है, तो वो आपका धान का है, आपका राइस का है। राइस वो बोल कुरुक्षेत्र को बोल, सॉरी करनाल को बोलते हैं, और वैसे कुरुक्षेत्र भी आ जाए तब भी आपको करके आना कुरुक्षेत्र।
करनाल और कैथल, कुरुक्षेत्र, करनाल, कैथल, ये तीनों के तीनों hssc ने माने हैं, इनको धान का कटोरा बोला जाता है, तो ये भी ध्यान रख लेना। और अगर अकेला करनाल आए तो करनाल के साथ जाएंगे। भारत में एसी की आपकी आवृत्ति जो क्या होती है, frequency of AC alternating current शायद इसका होगा, तो 50 हर्ट्ज ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे। भारतीय पुरातत्व जनक, पुरातत्व शास्त्र के archaeological survey of India, father of Indian archaeology कौन हो जाएगा? 45 क्वेश्चन दोबारा से रिपीट में अलेक्जेंडर कनिंघम जो है वो रहेगा, ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे। एएसआई यानी आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया जो है इसकी स्थापना कब होती है? 1861 के अंदर जो है वो होती है। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे? न्यू दिल्ली के अंदर जो है इसका हेडक्वार्टर रहेगा। और इसका पहला आपका डायरेक्टर जनरल कौन था या जनक कह दो, वो भी अलेक्जेंडर कनिंघम। hssc ने पूछा था इसका पहला डायरेक्टर जनरल कौन था, डीजी कौन था, तो वो भी अलेक्जेंडर कनिंघम था। अभी प्रेजेंट टाइम में कौन है? तो अभी प्रेजेंट टाइम में है विद्यावती। हरियाणा का कौन सा जिला जो है धातु कार्यों के लिए प्रसिद्ध है, मेटल वर्क्स के लिए प्रसिद्ध है, तो कौन सा हो जाएगा? पीतल सिटी, ब्रास सिटी जिसको हम बोलते हैं, तो ऑप्शन नंबर ए रेवाड़ी जो है वो रहेगा। रेवाड़ी को वीर भूमि के नाम से भी हम जानते हैं, सैनिकों का घर भी इसको बोला जाता है। रेवाड़ी जिसकी स्थापना आपकी कब होती है? 1 नवंबर 1989 को। 1989 को जब 4 जिले बने थे उनमें से एक आपका रेवाड़ी था। नेक्स्ट देखिए, प्राकृतिक वायु वाया वातायन के न्यूनतम डैश सील में आपका जो है ये किससे जुड़ा हुआ है? ये शायद इसी पेपर का क्वेश्चन होगा। हाँ, नेक्स्ट देखिए, किस गांव में जो आपका हरियाणा का पहला ग्राम सचिवालय था? ये क्वेश्चन आपका कह सकते हैं किससे जुड़ा हुआ है? वैसे तो आपका ग्राम सचिव पटवारी के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा, इसको नोट कर सकते हैं कि हरियाणा का पहला ग्राम सचिवालय था कौन सा, तो आपका था हैबतपुर। ऑप्शन नंबर सी जो वो इसका राइट आंसर रहेगा। First village secretariat of Haryana, Haibatpur जो कि कहां पे, जींद के अंदर रहेगा। और ये सारे ये क्वेश्चन आपका मिलेगा जो ग्राम सचिव पटवारी की जो मैंने पीडीएफ आपको प्रोवाइड करवाई थी ग्राम सचिव पटवारी की, जिसके अंदर आपके ग्राम सचिव से जुड़े हुए जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो हमने कवर किए थे। साथ ही ग्राम सचिव की धारा हमने कवर की है, आर्टिकल उसके अंदर कवर की है, पटवारी से जुड़े हुए डाटा उसके अंदर आपको मिलेंगे, नहरी पटवारी से जुड़े हुए डाटा उसके अंदर मिलेंगे, और पीछे के hssc के पेपर थे वो सारे के सारे जितने भी क्वेश्चन पूछे गए इंपॉर्टेंट वो सारे इसके अंदर रहेंगे। तो जिन बच्चों ने नहीं ली वो जाकर टेलीग्राम चैनल पे ये पीडीएफ जो आप डाउनलोड कर सकते हैं। हैबतपुर जींद ऑप्शन नंबर सी जो इसका वो राइट आंसर। नीलोखेड़ी क्या है? करनाल की आपकी आरक्षित सीट। करनाल की आरक्षित सीट कौन सी, टोटल कितनी, 17 आरक्षित है ना अपने, उनमें से एक। नेक्स्ट कौन सा, 50 क्वेश्चन। हरियाणा का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपका आर्ट एंड क्राफ्ट का ये क्वेश्चन है, और इसके अंतर्गत आपसे पूछा गया कि इस शाल पर फूलों का डिजाइन और कश्मीरी शाल के जैसा होता है, तो इसका आपका राइट आंसर कौन सा हो जाएगा, तो राइट आंसर इसका रहेगा ऑप्शन नंबर डी, यहाँ पे फुलकारी। फुलकारी जो है वो रहेगा, और फ्लावर से जुड़ा हुआ फूल से आप याद कर सकते हो, फुलकारी जो है हो जाएगा। और नेक्स्ट देखिए आपके सामने ये A cos x B sine x, ये आपका डिफरेंशिएशन इंटीग्रेशन का ऑप्शन नंबर बी जो इसका वो राइट आंसर है। किस अंडाशय को इन्फेरियर जो है वो कहा जाता है? कौन सा? एपिगिनी। ये आपका अभी इन एग्जाम में दो तीन बार क्वेश्चन पूछा गया, ये क्वेश्चन दोबारा से रिपीट में। निम्न में से हरियाणा के किस हॉकी खिलाड़ी को फोर्ब्स इंडिया डब्ल्यू पावर 2021 में चित्रित किया गया, यानी उसमें आपकी फोटो जो है वो लगाई गई है, वो कौन? रानी रामपाल जो है वो हो जाएगी ऑप्शन नंबर सी जो इसका वो राइट आंसर। रानी रामपाल की बात करें तो हॉकी प्लेयर, इनका संबंध आपका हरियाणा के कुरुक्षेत्र के, हरियाणा के कुरुक्षेत्र के कहां से है? तो कुरुक्षेत्र के मारकंडा, यानी शाहबाद मारकंडा से जो इनका संबंध रहेगा, शाहबाद जिसको हॉकी का गढ़ जो है बोलते हैं शाहबाद से रानी रामपाल जो इनका संबंध रहेगा। और इनको अवार्ड कौन कौन सा मिला वो इंपॉर्टेंट रहेगा। कौन सा? एक तो 2020 के अंदर इनको मिला कौन सा? राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड, जिसका नाम बदल दिया गया, अभी क्या रख दिया गया? मेजर ध्यानचंद, मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड कर दिया गया राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड का। तो ये दोनों ही ध्यान रख लेना, एग्जाम में दोनों ही आ सकते हैं। 2020 का अवार्ड दिया गया था रानी रामपाल को। इसके साथ ही 2020 के अंदर इनको दिया गया पद्मश्री, पद्मश्री यहाँ पे लिख लेते हैं, देखिए पद्मश्री भी 2020 के अंदर दिया गया रानी रामपाल को, तो ये भी आप ध्यान रख लेना। Option number C Rani Rampal Kurukshetra Shahabad Markanda से संबंध 2020 के अंदर राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार या मेजर ध्यानचंद और पद्मश्री भी इनको दिया गया। उरुष्वती संग्रहालय कहाँ पे पड़ता है? तो हमने पहले भी पढ़ा था, hssc का आपका एग्जाम के अंदर पूछा गया था, गुरुग्राम के अंदर जो आपका उरुष्वती संग्रहालय जो है वो रहेगा, उरुष्वती म्यूजियम आपका गुरुग्राम के अंदर। और फोकलोर म्यूजिक से आपका संबंध हो जाएगा आपका किसे? इंडियन फोक स्टोरीज, भारतीय लोक कथाएं, इससे संबंधित है। ऑप्शन नंबर ए जिसका वो राइट आंसर रहेगा, गुरुग्राम के अंदर है। और इसके साथ ही ये ध्यान रख लेना कि इसके अंदर आपको बहादुर शाह जफर जो है उनकी पत्नी की जो फोटोज है वो इसके अंदर चित्रित जो है वो मिलेगी यहाँ पे, कहाँ पे? उरुष्वती संग्रहालय के अंदर। निम्न में से कौन सा बायोडिग्रेडेबल पॉलीमर, ये आपके कांस्टेबल के पेपर में पूछा गया, शायद फीमेल के पता नहीं मेल के अंदर पूछा गया था, ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर। पाइथन प्रोग्रामिंग में त्रुटि प्रोग्राम में एक बग है जिसके कारण यह गलत तरीके से व्यवहार करती है, तो इसका आपका राइट आंसर कौन सा? लॉजिकल जो है वो हो जाएगा, या लॉजिक एरर कह सकते हो, या logical error, option number B. Haryana नगर निगम संशोधन विधेयक, थोड़ा सा देख लेना, इंग्लिश वाला पढ़ लेना अगर समझ ना आए तो। हरियाणा नगर निगम संशोधन विधेयक 2016 के अनुसार हरियाणा में स्थानीय शहरी निकायों हेतु चुनाव लड़ने के लिए इच्छुक किसी पुरुष व्यक्ति की न्यूनतम शिक्षा योग्यता जो है वो कितनी होनी चाहिए? तो इसमें आपका कौन सा, तो दसवीं या मैट्रिकुलेशन जो है आपका right answer option number D रहेगा। और आप सभी को वैसे भी बताया कि ये तो आपका हो गया एनी पर्सन, यानी कि आपका जनरल मेल के लिए आपकी दसवीं, और उसके अलावा कौन सा आपका फीमेल, जनरल की फीमेल और जनरल की फीमेल प्लस में आपका एससी के मेल जो है उनकी आपकी कितनी, तो उनकी आठवीं, और जो एससी की फीमेल है उनकी कितनी, पांचवी, तो ये भी ध्यान रख लेना।
नेक्स्ट क्वेश्चन आपका 59 यहाँ पे। 59 जो देर का है 1960 में भारत और पाकिस्तान के बीच में सिंधु जल संधि पर हस्ताक्षर हुआ था। 1960 में भारत पाकिस्तान के बीच में सिंधु जल संधि पर हस्ताक्षर हुआ था। जवाहरलाल नेहरू और अयूब खान जो थे पाकिस्तान के पीएम, इन दोनों के बीच में ऑप्शन नंबर ए जो इसका वो राइट आंसर रहेगा। सितंबर 1960 की ये बात रहेगी। और दूसरा अयूब खान जो है इनके साथ एक और समझौता हुआ था, कौन सा? ताशकंद समझौता। ताशकंद समझौता जो है वो हुआ था, ताशकंद समझौता। यह आपका कब हुआ? 1966 के अंदर, 10 जनवरी 1966 को लाल बहादुर शास्त्री और अयूब खान के बीच में ताशकंद समझौता जो है वो होता है। निम्न में से कौन सी झील हरियाणा में नहीं है? दमदमा सबसे बड़ी 3000 एकड़ के अंदर फैली हुई गुरुग्राम के अंदर दमदमा। बड़खल कहाँ पे? उन्नीस सौ सैंतालीस के अंदर बड़ी हुई, बनी हुई फरीदाबाद के अंदर। सुल्तानपुर झील कहाँ पे? वेटलैंड के अंदर इसको शामिल किया गया और कहाँ पे? गुरुग्राम के अंदर। उपरोक्त में से कोई नहीं, ऑप्शन नंबर डी। निम्न में से यानी कि यदि आपके सामने ये दिया गया है, इसको आपको सोल्व करना है। राइट आंसर 61 का ऑप्शन नंबर सी है, वो बन जाएगा। नेक्स्ट आपके सामने biotechnology which is applied for the manufacturing pharmaceutical product is called, कौन सी? ये आपका रेड होना चाहिए I think. बाकी देखते हैं 62 का क्या आएगा। Law in first out L I F O जो यहाँ पे देर का सिद्धांत का पालन करता है, तो इसका आपका राइट आंसर कौन सा आएगा? ये तो इन पेपर से जुड़े हुए क्वेश्चन है। तो इसके बाद नेक्स्ट देखिए 64 यहाँ पे देखिए चाबी, दरवाजा, ताला, कमरा, स्विच ऑन, तो ये सारे के सारे तो कर ही लोगे। सबसे पहले क्या लगाएंगे? चाबी लगाएंगे, फिर ताला ओपन होगा, फिर क्या दरवाजा खोलेगा, कमरा, स्विच ऑन करेंगे। तो ये इसके अंदर मैच करके देख लेना यहाँ पे क्या जो है इसके साथ मैच करेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, मैग्नीज हरियाणा में कहाँ पे पाया जाता है? तो खनिजों की नगरी महेंद्रगढ़ के अंदर आपका मैग्नीज जो है वो पाया जाता है। ऑप्शन नंबर सी जो इसका वो राइट आंसर रहेगा। कोस एक्स के सापेक्ष साइन एक्स का आपका क्या दिया गया है? डेरिवेटिव जो वो आपसे पूछा गया साइन एक्स का कोस एक्स के रिस्पेक्ट में, तो इसका आपका राइट आंसर कौन सा? तो ऑप्शन नंबर ए जो इसका वो राइट आंसर रहेगा कोट एक्स। यहाँ पे माइनस कोट एक्स कौन सा? माइनस कोट एक्स आएगा ना इसका, हाँ minus cot x, option number A जो इसका वो राइट आंसर। ये वो क्वेश्चन है, बस आपको डायरेक्ट ध्यान रखने, अगर इस तरह का क्वेश्चन आएगा तो डायरेक्ट आपको माइनस कोट एक्स जो है वो लगा के आना है। नेक्स्ट आपके सामने पेपिलियोनेसियस कोरिला जो है कि सबसे भारी पंखुड़ी यहाँ पे पूछी गई है, वो कौन सी हो जाएगी? तो वो आपकी हो जाएगी वैक्सिलम, ऑप्शन नंबर डी जो इसका वो राइट आंसर 67 का। पुल के द्वारा अवरोध की गति नदी के भाव, ये किसका है? ये शायद इस पेपर से जुड़ा हुआ है, इसका ऑप्शन नंबर बी है। नेक्स्ट देखिए hssc के एग्जाम से हरियाणा से जुड़ा हुआ आपका कौन सा वाद्य यंत्र वाद्य पर घुंघरू लगाकर बनाया गया डफ का एक भिन्न रूप है, तो कौन सा हो जाएगा? वो हो जाएगा खंजरी। यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी नोट कर लेना इसको, खंजरी। बाकी कोशिश करते हैं जितने भी आपके hssc के पेपर हैं उनमें इस तरह के जो भी क्वेश्चन पूछे गए हरियाणा जीके के, उनकी एक सेपरेट क्लास बनाते हैं जिसमें आपके चाहे घंटे की बने चाहे दो घंटे की बने, उसमें आपके सारे हरियाणा जीके के क्वेश्चन जो है वो कवर हो जाएंगे। Finest gold sol is dash colour, किस कलर का? तो रेड कलर का, ऑप्शन नंबर डी। और एक अंतर्निहित घटक या प्रोग्राम का सेट है जिसका उपयोग डीबीएमएस डाटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम का ये क्वेश्चन पूछा गया यहाँ पे, right answer option number C होना चाहिए। बाकी इसके बारे में अभी यहाँ पे डाउट में छोड़ देते हैं। 71 क्वेश्चन देखते हैं ऑफिशियल आंसर के अंदर क्या देते हैं।
नेक्स्ट देखिए, यदि आपके सामने ए जो है ये दिया गया तो ए इनवर्स का आपको मान जो है वो बताना है। तो ए इनवर्स आपका वैल्यू क्या होती है? तो ए इनवर्स बस छोटा सा ध्यान रख लेना, एडजॉइंट ए बट्टा में ए आपका डिटर्मिनेंट जो है ये आपका क्या होता है, ये ए इनवर्स होता है। इसको आप डायरेक्ट फॉर्मूला लगाओगे, बाकी इसको अलग से मैथ की क्लास में कर लेंगे ताकि वरना ये क्लास काफी बड़ी हो जाएगी। तो इसका आपका right answer option number B बनेगा, इसको बाद में करेंगे। एडजॉइंट ऑफ ए कैसे निकालते हैं और डिटर्मिनेंट्स कैसे निकालते हैं। क्षेत्रफल के संदर्भ में हरियाणा का सबसे बड़ा वन्यजीव अभ्यारण्य कौन सा है? अबूब शहर। आप सभी को पता है अबूब शहर सबसे बड़ा है। काला तितर जो उसकी जन्मस्थली काला तितर की, और कहाँ पे पड़ता है? ये सिरसा के अंदर पड़ता है। तो इसका कौन सा ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर रहेगा। दूसरा अगर हम बात करें सबसे छोटा कौन सा है? छिलछिला, जिसको छील छील के छोटा कर दिया, छोटा हो गया तो कौन सा? छिलछिला हो जाएगा सबसे छोटा। बीर शिकारगढ़ आपका कहाँ पे है? तो बीर शिकारगढ़ और खोली रेतान दोनों के दोनों आपके कहाँ पे हो जाएंगे? पंचकुला में हो जाएंगे ये दोनों के दोनों। आपका सरस्वती कहाँ पर है? तो सरस्वती आपका कैथल के अंदर, और खप्परवास तो आप सभी को पता है, कमेंट कर देना कहाँ पे है। एच ए आर डी को आपका ये बोला जाता है, सॉफ्ट को आपका ये बोला जाता है, तो ये आपका किसके लिए है? तो कमेंट ही कर दोगे, इसका 74 का मैच ही करना है आपको कि आपका ये एच जो है वो आपका ए को रिप्रेजेंट करता है, ए आपका तीन को, तो ये रिप्रेजेंट करके आपको ये बताना ये किसके लिए। देखो दो के लिए आपका कौन सा है, दो के लिए आपका एस है, और उसके बाद एक के लिए आपका कौन सा है, तो एच है, तो इसके साथ मैच करना 74 का राइट आंसर। उसके बाद देखो इंग्लिश क्वेश्चन आ चुकी है, अपना सबसे वीक पोर्शन जो आपसे क्वेश्चन आपसे पूछे गए हैं, और इसके अंदर देखो फिल इन द ब्लैंक्स आपको फिल करना है। ही फाउट लाइक और डैश हीरो, तो ए हीरो इसका आना चाहिए, ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन कौन सा, 76 देखिए आपको ये बताना है वन वर्ड सब्स्टिट्यूट का आपका very worried and upset excited in the nervous way, कौन सा right answer option number C जो है वो बन जाएगा इसका 76 का। ईगल जो है, ईगल का आपका बेबी जो है, ईगल के बेबी को क्या बोलते हैं, तो इगलेट हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे। चिकन किसका है, तो चिकन तो आप सभी को पता ही होगा। और he doesn't keep a buffalo, अब ये क्या आ गया क्वेश्चन टैग के क्वेश्चन, और शायद हमने पहले भी कर लिया इस तरह क्वेश्चन। यहाँ पे क्या आ जाएगा इसका डज ही जो है वो आना चाहिए ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे। इसके बाद नेक्स्ट देखिए 79, आपसे पूछा गया ईडियम की करेक्ट यहाँ पे टू कास्ट एन एस्पर्जन यहाँ पे दे रखा है, इसका यहाँ पे मतलब क्या होता है, तो इसका टू ब्रिंग डिसक्रेडिट टू, तो इसका यहाँ पे यही जो इसका राइट आंसर होना चाहिए। और क्योंकि इसका मतलब क्या होता है, क्रिटिसाइज करना होता है, क्रिटिसाइज करना, तो इसका ऑप्शन नंबर ए ही इसके साथ मैच करता है। और इसके बाद नेक्स्ट देखिए आपसे करेक्ट स्पेलिंग पूछी गई है, तो करेक्ट स्पेलिंग इसकी आपकी कौन सी हो जाएगी, तो वो हो जाएगी आपकी इसकी ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे। और इसका मतलब क्या होता है, पढ़ लेना, इसको बोला क्या जाता है, प्रोनाउंसिएशन तो नहीं आती, लेकिन इसका मतलब आपका होता है जो ड्राइवर की नौकरी करने वाला जो होता है ना, ड्राइवर जो हम कह सकते हैं, तो वो आपका इसका मतलब बनता है। नेक्स्ट आपके सामने दिया गया है कि राइट रिपोर्टेड फ्रॉम द, आपको ये बताना है इसका मतलब क्या, मतलब नहीं, इसको चेंज करना है। She said to him the train has arrived, आपको एक्टिव पैसिव चेंज करके बताओगे तो she informed him that The train has arrived, तो इन्फॉर्म किया गया है, ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर। 82 नेक्स्ट आपके सामने कि दे वर प्लेइंग फुटबॉल, तो इसका आपको बताएं तो football was being played by them, option number A यहाँ पे 82 का। हिंदी के क्वेश्चन, अब हिंदी का क्वेश्चन पहले क्वेश्चन पे आते ही आपको याद हो गया होगा कि ये क्वेश्चन हम कर चुके हैं। कब कर चुके हैं? hssc के सितंबर के महीने में, जुलाई अगस्त के महीने में जो पेपर हुए थे उसमें ये क्वेश्चन पूछा गया था। और मैं फिर से बताना भूल गया शायद कि पीडीएफ आप जो है ले सकते हैं कहाँ से, अपने टेलीग्राम चैनल से सारी की सारी। और जैसे ही ऑफिशियल आंसर की आती है आपको, जैसे कि hssc के अभी तक आप अंदाजा लगा सकते हो 100 प्लस पेपर hssc 2021 में करवा चुकी है और इनकी पीडीएफ लगभग, अ, कितने पेपर हो गए, 24 और 24 एक हो गए, उसके साथ ही आपका 10 12 एक हो गए और 45 एक हो गए। इतने पेपरों की पीडीएफ तैयार है, आप जाके टेलीग्राम से ले सकते हैं। ऑफिशियल आंसर की के साथ इनको मार्क किया गया। बाकी की जैसे ही ऑफिशियल आंसर की आती है आपके साथ पीडीएफ शेयर की जाएगी। हिंदी भाषा 14 सितंबर को कब राजभाषा घोषित कर दिया गया? 14 सितंबर 1949 को जो है आपका ऑप्शन नंबर ए इसका वो राइट आंसर, इसको राजभाषा घोषित कर दिया गया। और इसीलिए हिंदी दिवस भी ध्यान रख लेना, हिंदी दिवस आपका कब मनाया जाता है, तो वो मनाया जाता है 14 सितंबर को, 14 सितंबर को। इसके बाद देखिए, जिस स्वर के उच्चारण में दो मात्राएं लगती है कौन सा, तो गुरु स्वर हो जाएगा, या इसको दूसरा नाम से पूछ ले तो दीर्घ स्वर के नाम से भी ये जाना जाता है। इसके बाद नेक्स्ट देखिए, पदों के व्यवस्थित समूह जिससे पूर्ण अर्थ का बोध हो उसे आप क्या बोलोगे, वाक्य बोलोगे। वाक्य से ही तो मैं पूरे, अ, उसका मतलब समझ आता है कि हाँ क्या बात कही जा रही है। वे क्रियाएं जो संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण आदि के शब्दों से बनाई जाती है उन्हें कौन सी क्रियाएं कहती है, उन्हें आपकी नाम धातु क्रियाएं जो है वो बोली जाएगी। प्रेरणार्थक कौन सी होती है, जो काम किसी से करवाया जाता है वो प्रेरणार्थक होता है। नाम धातु जो संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण आदि के शब्दों से बनाई जाती है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कौन सा दिया गया, 87 रूढ़ शब्द। रूढ़ शब्द वो होते हैं जिनके अगर टुकड़े कर दे तो उनका कोई मतलब नहीं बनता। जैसे आप मेरा ही नाम ले लो, यहाँ पे ए नील है, अगर हम इसके टुकड़े कर देंगे तो ए का क्या मतलब बनता है, नी का क्या बनता है, ले का, यानी जिसके टुकड़े कर देंगे वो आपका क्या होता है, रूढ़ शब्द बनते हैं जिसके आगे मतलब ना बने। तो जो शब्द किसी सामान्य प्रचलित अर्थ को प्रकट करते हैं तथा जिनके टुकड़े न किए जा सकते, तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे ये एग्जाम्पल के तौर पर समझाया था वैसे ही कि इसको देखो, जिस समास में समस्त पद का कोई भी पद प्रधान न होकर वो अपने भिन्न किसी विशेष संज्ञा का विशेषण हो, यानी कि जो यहाँ पे कोई भी पद उसके अंदर प्रधान न हो, वो किसी अलग शब्द के ऊपर जो है आपकी इशारा करे, वो उसे कौन सा समास है, बहुव्रीहि समास। जैसे एग्जाम्पल के तौर पर ले लेते हैं क्या, नीलकंठ। नीलकंठ जो इसका मतलब क्या बनता है, नीला है कंठ जिसका, लेकिन ये किसकी ओर इशारा करता है, ये करता है भगवान शिव की ओर करता है ना, हाँ करता है। तो ये देखिए नीलकंठ जो है ये आपका क्या है, ये एक तरह का बहुव्रीहि समास के अंतर्गत जो है वो आता है। तो इस तरह से आपको बस ये ध्यान रख लें, थोड़ा बहुत याद रह जाएगा। अनेकार्थी शब्द कौन से, जिन शब्दों के एक से अधिक निकलते हैं तो वो आपके अनेकार्थी हो जाएंगे। प्रविशेषण जो है वो आपका कौन से कहलाते हैं, तो प्रविशेषण कौन से हो जाएंगे, तो जो आपके विशेषण शब्द की विशेषणों की विशेषता बताते हैं। ये देखो क्या लाइन बन गई, जो विशेषण शब्द विशेषणों की विशेषता बताते हैं उन्हें प्रविशेषण कहते हैं। तो विशेषण विशेषण इकट्ठे हो गए और 90 क्वेश्चन कंप्लीट हो गए।
क्लास जो है यहाँ पे ओवर होती है। कोई भी क्वेश्चन बाय मिस्टेक जो है रॉन्ग हो जाता है, गलत हो जाता है, पहले से सॉरी, और कमेंट में पिन कर दिया जाएगा वो क्वेश्चन यहाँ पे। और जितने भी आपके पेपर है hssc के सारे के सारे आपको यहाँ पे सोल्व करवाए जाते हैं। जो बच्चे पहली बार जुड़े हैं जाकर प्ले लिस्ट देखें, क्लास अच्छी लगे तो इसको लाइक भी कर दिया करें और इसको शेयर भी कर दिया करें, ताकि आपके लाइक देखने से देखिए कोई फायदा नहीं होने वाला, ना तो यहाँ पे कोई पैसे मिलने लाइक के, चाहे आप डिसलाइक करोगे, लेकिन लाइक से क्या थोड़ा सा मोटिवेशन मिलता है कि हाँ ये चीज़ें जो काम कर रहे हैं वो पसंद आ रहा है, तो नेक्स्ट क्लास जो और अच्छे बेहतर तरीके से आपके सामने लाने की कोशिश की जाती है। तो इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें, पढ़ते रहें। जय हिंद, जय भारत, जय हरियाणा। कोई भी सजेशन हो दे सकते हैं बेझिझक कमेंट में, सारे कमेंट आपके देखे जाते हैं, रिप्लाई किए जाते हैं। धन्यवाद।